To shorthand helpline. Good morning stenography series में आप सभी का स्वागत है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले सत्तर शब्द प्रति मिनट, फिर अस्सी शब्द प्रति मिनट, फिर सौ शब्द प्रति मिनट के डिक्टेशन। डिक्टेशन की outlines आज आपको पीडीएफ या फिर फ़ोटो के फॉर्म में Telegram पे अपलोड कर दिया जाएगा, क्योंकि अभी बना नहीं है, मुझे कुछ और तैयारियां करनी है, इसकी वजह से outlines बनाने में थोड़ी सी देरी हो रही है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सत्तर शब्द प्रति मिनट के डिक्टेशन स्टार्ट होगा फाइव सेकेंड बाद। स्टार्ट। बारामूला में आतंकी हमले में सीआरपीएफ के दो और जम्मू कश्मीर पुलिस के एक जवान के बलिदान के साथ ही ऐसे बलिदानियों की संख्या और बढ़ गई। पूर्णविराम। यह अच्छा हुआ कि इस हमले में शामिल आतंकियों को आनन फानन ढेर कर दिया गया, लेकिन इस पर तो विचार किया ही जाना चाहिए कि सुरक्षा बलों पर आतंकी हमलों का सिलसिला कैसे थमे क्वेश्चन मार्क। यह ठीक नहीं कि हमारे जवान आतंकी हमलों का निशाना बनते रहें और अपने प्राणों का उत्सर्ग करते रहें। पूर्णविराम। आवश्यक केवल यह नहीं है कि कश्मीर में सक्रिय आतंकियों के दुस्साहस का दमन प्राथमिकता के आधार पर किया जाए, बल्कि यह भी है कि पाकिस्तान को कश्मीर में आतंक फैलाने और दखल देने से रोका जाए। पूर्णविराम। पैरा। वैसे हालात किसी कीमत पर नहीं पैदा होने देने चाहिए जो एक साल पहले थे। पूर्णविराम। जम्मू कश्मीर से अनुच्छेद 370 और धारा 35 ए हटाए जाने के बाद घाटी के हालात सुधरे हैं, तो इसका एक बड़ा कारण यही है कि वहाँ आतंकियों, अलगाववादियों और उनके समर्थकों के साथ साथ पाकिस्तान परस्त तत्वों पर कसकर लगाम लगाई है। पूर्णविराम। इन तत्वों को फिर से सिर उठाने का मौका नहीं दिया जाना चाहिए, क्योंकि इससे न केवल सुरक्षा परिदृश्य पर बुरा असर पड़ेगा, बल्कि पाकिस्तान का दुस्साहस भी बढ़ेगा। पूर्णविराम। इसके अलावा घाटी की अमन पसंद जनता का मनोबल भी प्रभावित होगा। पूर्णविराम। पैरा। यहाँ ध्यान रखा जाना चाहिए कि कश्मीर के हालात सुधारने में सबसे मददगार वहाँ का वह तबका ही है जो अमन चैन के पक्ष में है। पूर्णविराम। इस तबके को प्रोत्साहित करने के साथ उसे और सशक्त भी किया जाना चाहिए। पूर्णविराम। यह काम तभी हो सकेगा जब आतंकियों पर लगाम लगाने में सफलता मिलेगी। पूर्णविराम। निसंदेह यह एक कठिन काम है, लेकिन इस पर सबसे अधिक ध्यान देना होगा। पूर्णविराम। इस क्रम में यदि सुरक्षा चौकसी के स्तर को बढ़ाने अथवा उसमें व्यापक बदलाव लाने की ज़रूरत हो तो उसकी पूर्ति भी करनी होगी। पूर्णविराम। ऐसा होने पर ही जम्मू कश्मीर में राजनीतिक प्रक्रिया को आगे बढ़ाने में मदद मिलेगी। पूर्णविराम। पैरा। इसमें संदेह नहीं कि जम्मू कश्मीर से अनुच्छेद 370 हटाने के बाद दुनिया भर में शोर मचाने के बावजूद पाकिस्तान की कहीं कोई सुनवाई नहीं हो रही है, लेकिन इसका खतरा तो है ही कि वह कुंठा का शिकार होकर कश्मीर में आतंकियों की खेप भेजने में न जुट जाए। पूर्णविराम। वैसे भी वह चैन से नहीं बैठा है। पूर्णविराम। उसकी सेना की ओर से संघर्ष विराम का रह रहकर होने वाला उल्लंघन यही बताता है कि वह आतंकियों की घुसपैठ कराने की फिराक में रहता है। पूर्णविराम। इससे संतुष्ट नहीं हुआ जा सकता कि संघर्ष विराम उल्लंघन का मुंह तोड़ जवाब दिया जाता है, क्योंकि यह तो एक तथ्य है कि वह अपनी हरकतों से बाज नहीं आ रहा है। पूर्ण विराम। सत्तर शब्द प्रति मिनट डिक्टेशन समाप्त हुआ। अब बारी है अस्सी शब्द प्रति मिनट के डिक्टेशन की। डिक्टेशन की आउटलाइन आपको Telegram या फिर व्हाट्सएप ग्रुप में, अगर आप हैप्पी के मेंबर हैं तो व्हाट्सएप ग्रुप में सेंड कर दी जाएगी। अगर मेंबर नहीं है तो आपको फ्री Telegram चैनल के ग्रुप में सेंड कर दिया जाएगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। अस्सी शब्द प्रति मिनट के डिक्टेशन स्टार्ट होगा फोर सेकेंड बाद। स्टार्ट। बारामूला में आतंकी हमले में सीआरपीएफ के दो और जम्मू कश्मीर पुलिस के एक जवान के बलिदान के साथ ही ऐसे बलिदानियों की संख्या और बढ़ गई। यह अच्छा हुआ कि इस हमले में शामिल आतंकियों को आनन फानन ढेर कर दिया गया, लेकिन इस पर तो विचार किया ही जाना चाहिए कि सुरक्षा बलों पर आतंकी हमलों का सिलसिला कैसे थमे। यह ठीक नहीं कि हमारे जवान आतंकी हमलों का निशाना बनते रहें और अपने प्राणों का उत्सर्ग करते रहें। आवश्यक केवल यह नहीं है कि कश्मीर में सक्रिय आतंकियों के दुस्साहस का दमन प्राथमिकता के आधार पर किया जाए, बल्कि यह भी है कि पाकिस्तान को कश्मीर में आतंक फैलाने और दखल देने से रोका जाए। पूर्णविराम पैरा। वैसे हालात किसी कीमत पर नहीं पैदा होने देने चाहिए जो एक साल पहले थे। जम्मू कश्मीर से अनुच्छेद 370 और धारा 35 ए हटाए जाने के बाद घाटी के हालात सुधरे हैं तो इसका एक बड़ा कारण यही है कि वहाँ आतंकियों, अलगाववादियों और उनके समर्थकों के साथ साथ पाकिस्तान परस्त तत्वों पर कसकर लगाम लगाई है। इन तथ्यों को फिर से सिर उठाने का मौका नहीं दिया जाना चाहिए, क्योंकि इससे न केवल सुरक्षा परिदृश्य पर बुरा असर पड़ेगा, बल्कि पाकिस्तान का दुस्साहस भी बढ़ेगा। इसके अलावा घाटी की अमन पसंद जनता का मनोबल भी प्रभावित होगा।
पैरा, यह ध्यान रखा जाना चाहिए कि कश्मीर के हालात सुधारने में सबसे मददगार वहाँ का वह तबका ही है जो अमन चैन के पक्ष में है। इस तबके को प्रोत्साहित करने के साथ उसे और सशक्त भी किया जाना चाहिए। यह काम तभी हो सकेगा जब आतंकियों पर लगाम लगाने में सफलता मिलेगी। निसंदेह यह एक कठिन काम है, लेकिन इस पर सबसे अधिक ध्यान देना होगा। इस क्रम में यदि सुरक्षा चौकसी के स्तर को बढ़ाने अथवा उसमें व्यापक बदलाव लाने की जरूरत हो तो उसकी पूर्ति भी करनी होगी। ऐसा होने पर ही जम्मू कश्मीर में राजनीतिक प्रक्रिया को आगे बढ़ाने में मदद मिलेगी। पैरा, इसमें संदेह नहीं कि जम्मू कश्मीर से अनुच्छेद 370 हटाने के बाद दुनिया भर में शोर मचाने के बावजूद पाकिस्तान की कहीं कोई सुनवाई नहीं हो रही है, लेकिन इसका खतरा तो है ही कि वह कुंठा का शिकार होकर कश्मीर में आतंकियों की खेप भेजने में न जुट जाए। वैसे भी वह चैन से नहीं बैठा है। उसकी सेना की ओर से संघर्ष विराम का रह रहकर होने वाला उल्लंघन यही बताता है कि वह आतंकियों की घुसपैठ कराने की फिराक में रहता है। इससे संतुष्ट नहीं हुआ जा सकता कि संघर्ष विराम उल्लंघन का मुंहतोड़ जवाब दिया जाता है, क्योंकि यह तो एक तथ्य है कि वह अपनी हरकतों से बाज नहीं आ रहा है। अस्सी शब्द प्रति मिनट डिक्टेशन समाप्त हुआ। अब बारी है सौ शब्द प्रति मिनट के डिक्टेशन की। उसके पहले हम आपको ये बता दें, अगर आप हैप्पी स्टेनोग्राफी को ज्वाइन करना चाहते हैं तो आज आप ज्वाइन कर सकते हैं अगर आप इच्छुक हैं तो, क्योंकि आज सबसे लोवेस्ट प्राइस रखी गई है थ्री मंथ की, फोर मंथ की और वन मंथ की। तो अगर आप इच्छुक हैं तो एक बार डिस्क्रिप्शन बॉक्स चेक करके हमें मैसेज कर सकते हैं या फिर कमेंट कर सकते हैं। अगर आप ज्वाइन करना चाहते हैं तो हमें मैसेज करें, अदरवाइज़ आप जीएमएस सीरीज को फ्री लिख सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सौ शब्द प्रति मिनट के डिक्टेशन स्टार्ट होगा थ्री सेकेंड बाद।
स्टार्ट। बारामूला में आतंकी हमले में सीआरपीएफ के दो और जम्मू कश्मीर पुलिस के एक जवान के बलिदान के साथ ही ऐसे बलिदानियों की संख्या और बढ़ गई। यह अच्छा हुआ कि इस हमले में शामिल आतंकियों को आनन फानन ढेर कर दिया गया, लेकिन इस पर तो विचार किया ही जाना चाहिए कि सुरक्षा बलों पर आतंकी हमलों का सिलसिला कैसे थमे। यह ठीक नहीं कि हमारे जवान आतंकी हमलों का निशाना बनते रहें और अपने प्राणों का उत्सर्ग करते रहें। आवश्यक केवल यह नहीं है कि कश्मीर में सक्रिय आतंकियों के दुस्साहस का दमन प्राथमिकता के आधार पर किया जाए, बल्कि यह भी है कि पाकिस्तान को कश्मीर में आतंक फैलाने और दखल देने से रोका जाए। वैसे हालात किसी कीमत पर नहीं पैदा होने देने चाहिए जो एक साल पहले थे। जम्मू कश्मीर से अनुच्छेद 370 और धारा 35 ए हटाए जाने के बाद घाटी के हालात सुधरे हैं तो इसका एक बड़ा कारण यही है कि वहाँ आतंकियों, अलगाववादियों और उनके समर्थकों के साथ साथ पाकिस्तान परस्त तत्वों पर कसकर लगाम लगाई है। इन तत्वों को फिर से सिर उठाने का मौका नहीं दिया जाना चाहिए, क्योंकि इससे न केवल सुरक्षा परिदृश्य पर बुरा असर पड़ेगा, बल्कि पाकिस्तान का दुस्साहस भी बढ़ेगा। इसके अलावा घाटी की अमन पसंद जनता का मनोबल भी प्रभावित होगा। यह ध्यान रखा जाना चाहिए कि कश्मीर के हालात सुधारने में सबसे मददगार वहाँ का वह तबका ही है जो अमन चैन के पक्ष में है। इस तबके को प्रोत्साहित करने के साथ उसे और सशक्त भी किया जाना चाहिए। यह काम तभी हो सकेगा जब आतंकियों पर लगाम लगाने में सफलता मिलेगी। निसंदेह यह एक कठिन काम है, लेकिन इस पर सबसे अधिक ध्यान देना होगा। इस क्रम में यदि सुरक्षा चौकसी के स्तर को बढ़ाने अथवा उसमें व्यापक बदलाव लाने की ज़रूरत हो तो उसकी पूर्ति भी करनी होगी। ऐसा होने पर ही जम्मू कश्मीर में राजनीतिक प्रक्रिया को आगे बढ़ाने में मदद मिलेगी।
इसमें संदेह नहीं कि जम्मू कश्मीर से अनुच्छेद 370 हटाने के बाद दुनिया भर में शोर मचाने के बावजूद पाकिस्तान की कहीं कोई सुनवाई नहीं हो रही है, लेकिन इसका खतरा तो है ही कि वह कुंठा का शिकार होकर कश्मीर में आतंकियों की खेप भेजने में न जुट जाए। वैसे भी वह चैन से नहीं बैठा है। उसकी सेना की ओर से संघर्ष विराम का रह रहकर होने वाला उल्लंघन यही बताता है कि वह आतंकियों की घुसपैठ कराने की फिराक में रहता है। इससे संतुष्ट नहीं हुआ जा सकता कि संघर्ष विराम उल्लंघन का मुंहतोड़ जवाब दिया जाता है, क्योंकि यह तो एक तथ्य है कि वह अपनी हरकतों से बाज नहीं आ रहा है। डिक्टेशन समाप्त हुआ। ऐसे ही प्रतिदिन आपको डिक्टेशन मिलता रहे, इसके लिए प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बगल में जो नोटिफिकेशन बेल आइकन है उसे दबाना बिल्कुल भी ना भूलें, ताकि जो भी वीडियोस हम अपलोड करें उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिले। धन्यवाद। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। टिल then अपना ख्याल रखिए।